टीना को भी कह दिया गया कि तुम शालीन भनौत से ऑब्सेस्ड हो। चलिए दोस्तों, बात करते हैं कौन किससे ऑब्सेस्ड है। एक्चुअल में जनता कौन सा बिग बॉस देख रही है और वीकेंड का बार में कौन सा बिग बॉस जो है वो डिस्कस हो रहा है। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों, एक और प्रोमो सामने आया है डिटेल में। हम देख रहे हैं यहाँ पर टीना को ये कहा जा रहा है कि पूरे हफ्ते तुमने सिर्फ शालीन भनौत का नाम लिया है। यहाँ पर टीना को ये भी कहा जा रहा है कि तुम शालीन भनौत से ऑब्सेस्ड हो। और जब टीना समझाने की कोशिश कर रही है तो यहाँ पर टीना को कहा जा रहा है कि तुम्हारी यही प्रॉब्लम है, तुम्हारा ये एटीट्यूड। तो दोस्तों, एक तो मुद्दे को पूरे तरीके से घुमा देना, उसके बाद अगर सामने वाला एक्सप्लेन करना चाहे तो उसे बोलने ना देना किस बात की निशानी है। हमेशा हमने देखा है, अगर हम यहाँ पे प्रियंका का एग्जाम्पल लें तो जब उस पर मुद्दों को घुमाया जाता है तो उसे बोलने नहीं दिया जाता, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर उसे बोलने दिया जाएगा तो मुद्दा ही क्लियर हो जाएगा और प्रियंका एकदम, है ना, बोलते ना, क्लीन चिट के साथ उस इल्जाम से बाहर आ जाएगी। सेम यहाँ पर कुछ टीना के साथ भी ऐसा ही हुआ है। हमने एपिसोड्स में पूरे बहुत बढ़िया तरीके से, लाइव फीड में भी बहुत बढ़िया तरीके से देखा कि टीना ने इतना नाम नहीं लिया है शालीन का जितना शालीन ने टीना प्रियंका कहा है। बाहर जाकर मैं बताऊंगा तुम्हें इन्होंने तुम्हारे बारे में क्या बताया है, बहुत सारे सीक्रेट्स हैं मेरे पास, बाहर जाकर मैं बताऊंगा ये टीना ऐसी लड़की है, ये प्रियंका वैसी लड़की है, प्रियंका ऐसे चलती है, ऐसे खाती है, ऐसे हंसती है। जितना नाम शालीन ने लिया उतना तो टीना और प्रियंका ने लिया ही नहीं है। फिर यहाँ पर वार उन पर क्यों, फिर यहाँ पे वो जिल्लत का सामना क्यों करना पड़ रहा है? क्या कहना है आप सभी को कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।